दोस्तों आज मैं आया हूँ उत्तर प्रदेश राज्य के मैनपुरी ज़िले से करीबन पंद्रह किलोमीटर दूरी पर एक कॉलेज है government polytechnic chhachha bhogaon. यहाँ का ब्लॉग शूट करने आया हूँ और फ्रेंड्स इस कॉलेज से जुड़ी हर एक जानकारी आपके लिए लेके आया हूँ। और फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा एंड तक देखिए। और फ्रेंड्स जो आपको सामने जो बिल्डिंग दिखाई दे रही है ये है government polytechnic छाछा की बिल्डिंग। तो फ्रेंड्स इसी कॉलेज का ब्लॉग शूट करने आया हूँ। और फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊंगा इस कॉलेज में कितनी ब्रांचेस हैं, कितनी फीसेस लगती है, हॉस्टल वगैरह सब कुछ इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स फाइनली अब हम कॉलेज पहुंच चुके हैं और ये देख सकते हैं ये है बाहर का कॉलेज के बाहर का नज़ारा। तो फ्रेंड्स पूरा मैं आपको बाहर का व्यू दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं ये कॉलेज कुछ बाहर से कुछ ऐसा दिखता है। तो ये देख सकते हैं पूरा। तो ये है कॉलेज का मेन गेट। दोस्तों सबसे पहले मैं आपका एक डाउट क्लियर करता हूँ जो हर किसी के दिमाग में रहता है। मैनपुरी ज़िले में मुख्यतः दो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक हैं। पहला है government polytechnic Mainpuri और दूसरा है government polytechnic Chhachha Bhogaon Mainpuri. अगर आपको government polytechnic Mainpuri वाला कॉलेज मिलता है तो ये government polytechnic Mainpuri वाला कॉलेज मैनपुरी शहर में है। और अगर आपको गवर्नमेंट छाछे वाला कॉलेज मिलता है तो आपका मैनपुरी ज़िले से करीबन पंद्रह किलोमीटर दूरी पर एक कस्बा है भोगांव, वहाँ पे ये कॉलेज है। और फ्रेंड्स इस कॉलेज तक आया कैसे जाए? यहाँ आने के लिए अगर आप ट्रेन से आते हैं तो यहाँ का जो सबसे नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है वो है भोगांव। तो फ्रेंड्स वहाँ पे आपको आना होगा। और फ्रेंड्स वहाँ से करीब सात आठ किलोमीटर दूरी पर ये कॉलेज बना हुआ है। अगर आप बस से आते हैं तो आपको भोगांव बस स्टैंड पर उतरना होगा, वहाँ से आपको सीधा ऑटो मिल जाएगा और कॉलेज तक आ सकते हैं बड़े ही आसानी से। और फ्रेंड्स मैं आ चुका हूँ कॉलेज के सेकंड फ्लोर पे और आगे आपको दिखाऊंगा आगे क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स अभी देख सकते हैं, अभी आगे से दिखाता हूँ, सेकंड फ्लोर से नीचे दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं कॉलेज का बाहर का व्यू। और आगे लेके चलूँगा, क्लासेस वगैरह दिखाऊंगा क्योंकि अभी क्लासेस बंद चल रही हैं। और फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कॉलेज की ट्रेड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स इस कॉलेज में जो भी ट्रेड्स हैं वो एकदम टॉप फाइव ट्रेड्स हैं। अगर आपको ये कॉलेज मिलता है तो बहुत ही अच्छा कॉलेज है क्योंकि इसमें जो ट्रेड्स हैं वो एकदम टॉप फाइव ट्रेड्स में से आते हैं। सबसे पहले आती है वो है इलेक्ट्रिकल, दूसरी है मैकेनिकल प्रोडक्शन और तीसरी है सिविल। ये तीनों ही ट्रेड एकदम बेस्ट हैं। अगर आपका इन ट्रेडों में सिलेक्शन होता है तो आपके प्लेसमेंट के पचानवे परसेंट चांसेस होते हैं। और फ्रेंड्स इस कॉलेज में कंपनियां आती रहती हैं अगर प्लेसमेंट की बात करें तो। तो ये देख सकते हैं। अब मैं नीचे चलता हुआ सीधा। दोस्तों मेरे द्वारा दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और फ्रेंड्स आप भी बताइए आप कहाँ से हैं और कहाँ का ब्लॉग देखना चाहते हैं, मैं आपके लिए वहीं का ब्लॉग शूट कर दूंगा। और फ्रेंड्स इस कॉलेज से जुड़ा हुआ कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। अब बात कर लेते हैं कॉलेज के हॉस्टल के बारे में। तो इस कॉलेज में जो हॉस्टल है उसकी कैपेसिटी है साठ सीट्स की कैपेसिटी। तो फ्रेंड्स साठ सीट में हॉस्टल किन लोगों को मिलता है? जो लोग सौ किलोमीटर दूर से हैं उन्हें हॉस्टल अलाउड हो जाता है, जो लोकल के हैं उन्हें हॉस्टल नहीं मिलता है। अब बात करें खाने की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैस चलता है वो है प्राइवेट में है। तो यहाँ पे खाना जो है वो भी ठीक ठाक मिल जाता है। तो अब फ्रेंड्स बात करें कॉलेज की फीसेस की, तो कॉलेज की जो फीसेस है वो दस हज़ार के अराउंड है, जो हर साल ऊपर नीचे होती रहती है। तो फ्रेंड्स इस फीस को आप वापस भी ले सकते हैं। अगर आप स्कॉलरशिप का फॉर्म भर देते हैं तो आपकी ये जो फीस लगती है वो आपकी वापस आ जाती है, उससे दो तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा भी आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स फीस की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और फ्रेंड्स एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है अगर आप स्कॉलरशिप का फॉर्म भरते हैं तो फ्रेंड्स जो अकाउंट होता है वो आपका लोकल का चलेगा, यानी मैनपुरी का ही अकाउंट चलेगा। तो फ्रेंड्स आप जब आपको कॉलेज मिल जाए तो आप मैनपुरी में ज़रूर अकाउंट खुलवाइए, जिससे आपको स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने में कोई प्रॉब्लम ना हो। और फ्रेंड्स मेरे द्वारा दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलता हूँ किसी नए वीडियो में।